नमस्कार साथियों। साथियों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप बिना कोर्ट जाए अवैध कब्जा कैसे हटवा सकते हैं और धारा 24 के बारे में भी आपको बताऊँगा साथियों, ठीक है। अब आप कहेंगे बिना कोर्ट जाए तो आप फालतू में नहीं, मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊँगा। ऐसा नहीं कुछ कानून भी है, कुछ पावर्स ही है प्रशासन के पास, वो भी मैं आपको बताऊँगा। धारा 24 से आप अपना कब्जा हटवा सकते हैं, वो भी जल्दी, समय भी बचेगा आपका और यहाँ पर पैसा भी बचेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सेक्शन 24 के बारे में। एक चीज़ साथियों, और अगर आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं विशेषज्ञ द्वारा या अपना कोई डॉक्यूमेंट चेक करवा के करवाना चाह रहे हैं, उसके बाद सलाह लेना चाह रहे हैं, तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथियों, अगर आपका जमीन संबंधी कोई भी विवाद है, कोई भी अवैध कब्जा किए, तो आप एक बात का हमेशा ध्यान रखना। चलिए मैं आपको बताता हूं क्या बहुत ठीक है, अवैध कब्जा जब किए, ठीक है ना, अवैध कब्जा या मान लीजिए जमीनी विवाद, ठीक है ना, कोई भी आपका जमीन विवाद है, तो क्या साथियों कि जैसे मान लीजिए इस एक्स प्रॉपर्टी पे कोई कब्जा किए है ए बंदा, ये प्रॉपर्टी है आपकी, तो जब भी आप एडवोकेट के पास साथियों जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं भाई कि वहां पर आपकी कंडीशनल देखते हैं हम, कंडीशन क्या है। क्योंकि देखिए साथियों, जिस प्रकार से आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो कई लोग के मन में ये डाउट होता है कि ये इस डॉक्टर ने कुछ पूछा ही नहीं, हमारे लक्षण ही कारण ही नहीं पूछे, ये क्या दवाई दे लेगा। इसी प्रकार से सेम टू सेम आपके जमीन विवाद होता है। क्या जैसे मान लीजिए बी ने कहा ए जमीन पर कब्जा किए, ठीक है, तो देखिए एक अधिवक्ता को, वरिष्ठ अधिवक्ता जो अच्छे अधिवक्ता होते हैं वो पहले कंडीशनों को समझते हैं। क्योंकि देखिए अवैध कब्जा हटवाने के लिए एक धारा नहीं है, मैं आपको बता दूं एक धारा नहीं है इसके लिए, इसके लिए एक भी है साथियों, इसके लिए एक सौ पैंसठ भी है, ठीक है ना, बीएनएसएस। और अवैध कब्जा जो है धारा 24 से भी हट सकता है, अवैध कब्जा धारा 116, 117 से भी हटता है साथियों, अवैध कब्जा स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 5 और अवैध जमीन विवादों में स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 6 भी हटता है, यूपीआरसी सेक्शन 134 इससे भी अवैध कब्जा संबंधी विवाद सॉर्ट आउट किए जाते हैं। तो भाई तमाम धाराएं होती हैं, इसलिए मैं आपको बता दूं कि अच्छा वकील वही है जो आपको एग्जैक्टली बताए आपकी नियमों को, आपकी जो भी मान लीजिए कंडीशनल है, आपका कब्जा किस टाइप का है, आपका विवाद किस टाइप का है, उसके बाद वो सही सेक्शन बताए और उसी में अगर दावा कर दे तो वो आपके लिए सबसे बेहतर रहेगा, ठीक है। देखिए एक चीज मैं फिर बता दूं आपको साथियों कि हम अपने क्लाइंट को कभी ये नहीं कहते हैं कि भाई डायरेक्ट जो है उससे पैसा ले लो, पहले चीजों को समझते हैं 10 मिनट 20 मिनट 30 मिनट, उसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि भाई इसका मैटर हमें सेक्शन 24 में जाना चाहिए, 116 में जाना चाहिए, 117 में जाना चाहिए, धारा 30 में जाना चाहिए, किस में जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर मान लीजिए आपने नहीं गई तो समय बर्बाद होगा, पैसा ही बर्बाद होगा और कभी न्याय नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये चीज़ सबसे जरूरी होता है, आप किसी भी एडवोकेट के पास जाएं उसे ये सोचना समझना है, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूं अब आप कैसे अवैध कब्जा हटवा सकते हैं, ठीक है। देखिए साथियों, एक चीज साथियों, और अगर आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए साथियों, अगर मान लीजिए आपका गाटा संख्या है 941, ठीक है, खेत नंबर है ये। और इस जमीन पर कोई 940 वाले ने कब्जा कर रखा है, ठीक है, थोड़ा ज्यादा आपको लगता है इस पड़ोसी ने कब्जा कर रखा है, या मान लीजिए अन्य व्यक्ति ने कोई कब्जा कर रखा है, 850 वाले ने यहाँ पर इलीगल तरीके से कब्जा कर रखा है। तो मैं सबसे पहले बताऊँ साथियों, आप सेक्शन 24 में अगर रेगुलर सूट फाइल करेंगे मेड़बंदी सीमांकन के लिए तो वहां पे टाइम लगेगा, ठीक है। अब देखिए, आप बेहतर तरीके से एक प्रशासनिक एप्लीकेशन तैयार करवाइए, ठीक है, बेहतर तरीके से, ठीक है, क्योंकि देखिए प्रशासन को पूरा पावर है, मजिस्ट्रेट को पूरा पावर होता है, एसडीएम को, लेखपाल को जो है, आपके आपने मान लीजिए एप्लीकेशन, देखिए हम क्या करवाते हैं कई लोगों का कि सेक्शन 24 में हम पहले डायरेक्ट नहीं भेजते, क्योंकि सेक्शन 24 रेगुलर सूट है, इसमें टाइम लगता है दो साल का। देखिए कोई भी कहे छः महीने गलत कह रहा है वो, छः महीने न छोड़िए आप, दो साल का टाइम लग जाएगा, तीन चार साल भी लग जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करते पहले, जैसे मान लीजिए 940 यहाँ पे कब्जा किए, तो हम एक अच्छा सा प्रशासनिक एप्लीकेशन तैयार करते हैं जिसमें हम कुछ चीज़ों का ध्यान रखते हैं, लिमिटेशन एक्ट का ध्यान रख के एक एप्लीकेशन बनाते हैं और प्रशासनिक कार्रवाई करते हैं। एप्लीकेशन जो है वो एप्लीकेशन ले जाते हैं मजिस्ट्रेट के पास, मजिस्ट्रेट उसे जो है साइन करके जो है आदेशित करता है लेखपाल को, और लेखपाल वहां पे मौके पे जाके सीमांकन कर सकता है। साथियों ध्यान रखना, प्रशासनिक मदद से भी हो सकता है ये आपका, ठीक है। हम अधिकतर क्या करते हैं, अधिकतर प्रशासनिक तरीके से करवाते हैं, जिससे लोगों का जो है, जो भी मान लीजिए समय और पैसा दोनों बचे, ठीक है ना। आप चाहे मेरे पास से एप्लीकेशन भी तैयार करवा सकते हैं, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो एप्लीकेशन दीजिए भाई, एप्लीकेशन का कितना, आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ छः सौ रुपये आपका खर्च होगा, पाँच सौ छः सौ रुपये, ठीक है। अगर इससे आपका काम हो जाए, ठीक है, नाइन्टी परसेंट चांस है कि इससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अवैध कब्जा विवाद जो है हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेखपाल कानून को टीम जाएगी, आपकी नापेगी और 940 वाले से कहेगी भाई ये इनका कब्जा है, और पुलिस भी वहाँ पे उपस्थित होगी, तो आपका कब्जा कर लेंगे आप, ठीक है। इसके अलावा मैं बात बता दूँ आपको, कई लोग व्यथित रहते हैं कि सर वो वो करवा ही नहीं रहे, तो उसके लिए आप जो है जो भी कमेटी बनी है वो चेंज करवा सकते हैं, और उसमें नए अधिकारी एप्लीकेबल करवा सकते हैं, जिससे जो है आपका कब्जा यहाँ पे हट जाए, ठीक है। हमने कई मैटर्स में करवाया कि भाई जैसे मान लीजिए नहीं वो न्याय दे पा रहे हैं, तो मैंने डीएम से मान लीजिए वहाँ पे रिक्वेस्ट करके और वहाँ पे नई गठित टीम करा दी है, मान लीजिए दूसरे तहसील का प्रशासन वहाँ पे आ गया, ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में आप ये करिए, और फिर भी अगर मान लीजिए नहीं हो रहा है साथियों, तो फिर तो आपको रेगुलर सूट डालना पड़ेगा धारा 24 में। धारा 24 का कब आप डालें, देखिए एक चीज़ मैं आपको फिर बता दूं, देखिए साथियों धारा 24 प्रत्येक बार नहीं पड़ेगी। अगर 941 में तीन लोग हैं सह खातेदारक, एक बी सी, अब बी एलिगेशन लगा रहा है कि सी कब्जा किए, तो प्रशासनिक से हट गया तो संभव है, वरना धारा 24 का वाद नहीं डलेगा। इसलिए नहीं डलेगा क्योंकि कुराह डिक्लेरेशन नहीं हुआ है। जब तक कुराह डिक्लेरेशन नहीं होगा, जो मिंजुमला घाटे होते हैं या मान लीजिए साथियों जिनमें कई सह खातेदारक होते हैं, अगर सह खातेदार का सह खातेदारक से विवाद है तो उनमें सेक्शन 24 नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि कुराह नहीं है इसमें डिक्लेरेशन, तो उसमें 116 117 पड़ेगा, ठीक है ना।
तो इस तरीके से आप जो है अपना अवैध कब्जा अच्छे तरीके से हटवा सकते हैं साथियों, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई यहाँ पे मैं काफ़ी दिनों से कब्जा कर रखा है तो उसके लिए सेक्शन एक सौ चौंतीस है साथियों, ठीक है। भाई वगैरह ने कब्जा कर रखा है, विवाद कर रहा है, तो उसके लिए एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह है साथियों, ठीक है। तो इस तरीके से आप दिमाग से काम लीजिए, ठीक है ना। आप दिमाग से काम लीजिए तो आपकी निश्चित जीत होगी, निश्चित आपका अवैध कब्जा हटेगा, आप यकीन मानिए, ठीक है। और साथियों अगर मान लीजिए आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन।